अच्छ सुनू, सब्सक्राइब करते वतना घंटी बजा देना, ताकि जब मैं ओनलाइन आओ, तो तुम्हारे फोन की भी घंटाइब हेलो दोस्तो, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तो आज हम बात करेंगे यूपी टेट 2019 एकजाम, जी यहां दोस्तो आज आपके हो चुकिए 8 नॉमबर 2019 के बड़ी अपडेट देखने वाले, सबसे पहले दोस्तो हम बात करेंगे, यूपी टेट 6 दिन में दोस्तो टेट के लिए 1,88,000 आवेदन हो जुके हैं, जी यहां दोस्तो एक बड़ी खबर ह कि सिर्फ 6 दिनों के बीतर लगबग 2 लाग बच्चों ने आवेदन कर दिया है, और दोस्तो एक और अच्छी खबर आ रही है आपके लिए 69,000 सिचक बरती बिल्कुल अंतिम दोर में, तो दोस्तो आपको इससे क्या पैदा होगा, देखी जैसे ही यह सिचक बरती या फाइनल हो जाएगा, ठीक है? तो दोस्त इस वीडियो हम डिसकस करेंगे यूपी टेट में पास होने का तरीका, देखी एक चीज़ा और बता दें, बिना टेट के आप सूपर टेट में सामिल नहीं हो सकते हैं, जी यहां दोस्तो अगर आप सोचने कि बिना टेट पास क अगर आप सूपर टेट पेपर देना चाहिए, तो आप नहीं दे पाएंगे, आपके पास कम से कम सूपर टेट का पेपर देने के लिए, या तो आपके पास सीटेट होना चाहिए, या तो दोस्त आपके पास यूपी टेट होना चाहिए, उसके अलावा दोस्तो आपके पा जेड़ सारी निकल कर आई उसके बाद दोस्तों बात करेंगे अकलेश सासन की 72,825 सिच्चक भरती में सुल्क वापसी के आदेश हो चुके हैं दिसम्मर 2000 भरती की परती वालों को बड़ी रात मिली 2015 सपासासन में ही सुल्क वापसी ठीक है उसके बाद दोस्तों बात करेंगे प्रतेश भर में परसजी स्कूलों में उगने वाली सब्जियों से बनेगा मिड़े मेर्चियां दोस्तों MDM खाली पड़ी भूमी परिस्तापित होंगे किचन गार्डन बेसिक सिच्छा विभाग मुहिया कराय का संसाधन तो दोस्तों देखें अगर आप यूपी टेट की तयारी करें तागर आगे चलकर आपको टीचर बनेंगे तो यह सब चीज जाना आपके लिए बह परिच्छा का कारिकरम कुछ ऐसा है इसको देख लिए ध्यान से दोस्तों ने तो फिर आगे चलकर आपको कन्फूजोंगे तो आपका पेपर दोस्तों सुरू होगा आपका 14 नॉर्मर को पहला पेपर होगा सुबह 10 बजे से लेकि दोस्तों 12 बजे तक का समय होता है पहला 10 से 12 ही होता है दो गंटे का पेपर होता है तो यह अगलक डेट लिखा ठीक है ठीक है दस से 12 पहला पेपर दोस्तों आपका भासा एवं गड़ित पठन पाठन यह सब दूसरा दोस्तों सहचिक प्रबंधनेव प्रवसासन यह भी 14 नॉमर से दोस्तों विज्यान गड़ी समाजी कद्यान आपका 15 तारिक हो जाएगा फिर 16 तारिक हो दोस्तों आपका होगा पेपर हिंदी अंग्रेजी और सांति सिच्छेवं सतत्स विकास देखें दोस्तों हर एक पेपर बहुत ही इंपोर्टेंट है आपके पेपर की दृष्टी से रीजन यह है ना कि जो आप पेपर देख रहे हैं इसमें सबसे आदा जो बैक आई थी लाज टायम बच्चों की वो थी आपके अंग्रेजी में तो इस पर थोड़ा आपको विश्य ध्यान रखना है ठीक है उसके बाद बात करेंग दोस्तों यूपीटेट को लेकर कि अब पास होने का तरीका क्या है दोस्तों देखिए यूपीटेट में हमें स्कोर करना सभी बच्चों को पता है कि यार हमें 1x4 नमर आगे चलके इसमें लिया जाएगा तो हमें स्कोर करना बहुत ही ज़रूरी है चितने ज्यादा नमर स्कोर हो जाब बहुत अच्छी बात है ले बच्चों के लिए सोचे दोस्तों आपका पेपर 150 अंको का होता और उसमें से आपको अगर आप अरच्छी त्वर्ग में आते हैं OBC, SC और HD के बच्चों के लिए 82 नमबर और सिर्फ जनरल के बच्चों के लिए 90 नमबर अगर आप इतने अंकले आते हैं तो आपको पास माना जाता है ठीक है पास होने के लिए आपको कम से कम इतने नमबर चाहिए ठीक अगर आपके एक नमबर भी कम होगा अगर आपके 81 आ रहे तो आप फेल हो जाएंगे यहां पर 89 नमबर ये चनल में तो आप फेल हो मतलब क्या होता है जो बच्चे फेल होते हैं सबसे ज़्यादा तो उनकी math कमजूर होती है mathematics में दोस्तों उनके बहुत ज़्यादा 10 से 12 नम्मर स्कोर करते हैं देखे अगर आप लोग math में स्कोर ने कर पाएं तो आप लोग कैसे आगे स्कोर करें सोचे अगर आप में math में 30 question आते हैं 30 में से कम से कम दोस्तों आपको 20 से प्लस स्कोर करना है गिरी सी गिरी हालत में कैसे अगर दोस्तों आपके 20 से ज़्यादा नम्मर स्कोर होते हैं गडित में तो आपके पास उनी के संभावना बहुत ही ज्यादा बढ़ जाती है तो जिन बच्चों की बैक आती है जो बच्चे फेल होते हैं यूपीटेट में तो बैक ने फेल ही माना जाएगा सीधे तो उनकी math थोड़ी कम जोर होती है तो दोस्तो अभी आप लोग के पास समय math को improve करिए जितना अच्छा हो सके math को बनाईए क्योंकि दोस्तो आगे चलकर competition है टफ होने वाला तो आपको यह सब बाते पता हैं तो कोसिस करिए कि आपके अच्छा से अच्छा score हो सके दोस्तों क्योंकि आगे बहुत ही तगड़ा competition आपको देखने को मिलेगा तो आप तैयारी अभी से शुरू करतीजे ठीक है उसके बाद दोस्तों अकले सासन की 72,825 भरती में सुलक वापसी के आदेस हैं यह सब दोस्तों पूरी updates है तो अच्छी बात है दोस्तों की चले सुलक वापस हो तो दोस्तों देगे कितने पैस से वापस हो रहे जरा ध्यान देते हैं समाने पिछडा वर्ग से 500 वह अनसुची जन जाती से 200 रुपे आवेदन सुलक लिया गया था हर अभीरती ने प्रदेश के 30-40 जिलों में आवेदन इसी सुलक को अधा करते वी किया था इसमें करीब 69 लाग अभीरतियों ने आवेद पर 2011 की अधार पर होगा इस अधार पर 22825 पदों के साफेच सिच्चकों की बर्ति की गई बेसिक सिच्चा परिसत की सचियू रूबी सिंग ने बताय कि 5 दिसम्मर 2012 की तहत आवेदन करने वाले भीरतियों का चैन ना होने पर उन से लिया गया आवेदन सुलक वापस करने क का नेड़े हुआ था तो दोस्तों चलिए पैसा वापस होगा तो कौन से प्रमाट पत्र देने होगा जरा इसको देख लेते हैं तो सची ने बताए कि सिलक वापसी के लिए भेरतियों को बैंक चालान तथा आवेदन पत्र की शाय प्रतिव सलग ने करनी होगी साथ ही अप डिटेल नहीं हुआ तो दिक्कत हो सकती है कि जो आपने चलान कटाया था कि आपके पास अभी भी रखा है यह भी दोस्तों बात होती है न तो दोस्तों यह ख़बर निकल कर आए कि बाइद दिसंबग को प्रसाविट्टेट 2019 के लिए 6 दिनों में 1,88,408 अभेरतियों ने आउनलाइन आवेदन किये हैं परिच्छा नियमक प्राधिकारी कारयाल है कि माने तो बुद्धवार साम 6 बजे तक 2,25,581 अभेरतियों ने रेश्टेशन कराया था इन में से 1,88,408 अभेरतियों ने फीस जमा करते हुए सभी अपचारिकताय पूरी कर दी और अंतिम्रू से आपको दोस्तों हमें साथ देखते रहना कि क्या चल रहा है टीचिंग लाइन में तो उसके बाद दोस्तों एक और अपडेट थी कि स्कूल में उगने वाली सब्जियों से बनेगा मेड़े मिल देखे अब आप लोग को इसकूल में खाना वाना भी मतलब नहीं हो ता बन मतलब यह से टमाटर मतर मीर्च पत्ता गोवी फूल गोवी तो दोस्तों मतलब मिला कि आप लोग को यह अच्छी खासी खेती करना सिखा दिया जागा अभी आप लोग को यूपीटेट के पढ़ाई कर रहे हैं लेकिन आने वाले टाइम में आप लोग को थोड़ा बहुत यह सब काम करना पड़ेगा तो आगया चलकर आपमके दोस्तों टीचर वन के सब्जिया उगाने के भी ठोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी क्योंकि दोस्तों छले ठीक है जो यह रहेगा थोड़ा पौस्टिक रहेगा मतलब सामने रहेगा ना होता है इतनी दवाशिर क की जाती हैं कि तो आप जो खाएंगे तो थोड़ा अच्छा रहेगा हो वैसे दोस्तों सभी प्राइमरी स्कूलों में जगा तो नहीं होता लेकि इन गाउं में कुछ प्राइमरी स्कूल से हैं जहां पर काफी जगा खाली होती है तो इन स्कूलों के लिए आदिश हो सकता ले नहीं जहां पर इस्कूल में जगह इन है तो कम से कम आप लोगँ आप फोड़ा सा च्छोटा सा गार्डन बनाएंगे फूल लगाएंगे अब हर देगे आपको सब्जी नहीं हुगा नहीं ठीक है तो दोस्तों दीके हम बात करें से जल्दी देखने को मिल सकती एक नहीं सिच सब्सक्राइब कर लिया जाएगा उसके मतलब दिसंबर 2019 के लाश्ट तक मतलब डवल बेंच में इसका कोड का फैसल दोस्तों विल्कुल फाइनल हो जाएगा तो इसके यह फायदा होगा अब भी लगवग 23,000 सीटे खा लिए जियां दोस्तों तेइस अजार सीटे दिखते तो दोस्तों जब यह 23,000 बच्चे इसमें मतलब नौकरी पासकते तेईस हजार सीटे बहुत ही ज्यादा होती है अभी यह मामलाग कोड में विशारा धीन चल रहा है लेकिन आज नहीं तो क लेकिन दोस्तों जो तयारी का लेवल चल आ वो बहुत ही नौर्मल चल रहा है कि यह में आपको बता देना चाहते है कि यह मत तrah पर सुचिए कि चितने बच्शे लाजप 5 तो बहुत दिन्राथ मेहनत कर रहे हैं तो दोस्तों यह सब खलती है आ यह से चल जोम अंती कर रहे तो मस्ती कम करें दोस्तों क्यूंकि आने वाले टाइम में देखें कंपटिशन बहुत ही तगड़ा होगा क्यूंकि इस समय बच्चों की संक्या बहुत ही तेजी से बढ़ती जा रही है गाइएढ़ा धूरर्ष जा इसे बच्चे बच्च होगे हैं तो एसे जोड़-जोड़ के 200,001,000,000 बच्चों हो सकते हैं अगली सिच्च वर्थीत तो अगर आप लोग 10 लाग बच्चों में competition करना चाहतें तो आप अंदाजा लगा सकतें कि यार कितने ज्यादा नंबर लाएंगे तब आपको नौकरी मिलेगी एक समय था दोस्तो जब आपके 8500 वेकेंसी आई थी ना आप लोग बहले पश्तार हो लेकिन अब क्या कर सकते हैं आप लोग भी पहले तो करनी पहेंगे दोस्तो जो आपके 8500 सिच्चे बरती थी इसमें आविदन करने वालों जो छात्रे थे 1,25,000 थे मतलब दोस्तो इसके डबल छात्रन नो भी आविदन नहीं किया था आपको नौकरी मिलनी थी इतने पदो पर 68500 पदो पर नौकरी मिलनी थी और आविदन करने वाले बच्चे सिर्फ 1,25,000 थो 28500 के डबल भी होता है आपका लगभग एक लाग 37,000 थो आप अंदाज दोस्तो लगा सकते हैं कि आने वाले टैम में दोस्तो आपका कंपटिशन होगा वो कितना जबर जस्त होगा अगर आप डेलेट का कोर्स दो तीन साल पहले खल दी होते तो किसमत थी आपके दोस्तो आसानी था आप लोग नौकरी पा जाते ल तो यह आपको नौकरी मिलेगी लेकिन आपको जो महनत करका लेवल होगा वो थोड़ा अप करना पड़ेगा मतलब हाई करना पड़ेगा क्योंकि देख रहे होंगे आप लोग कंपटिशन हर दिन बढ़ते जा रहा ठीक है दोस्तो तो फिर मिलेंगा अगली वीडियो में द अच्छे ठीक है जिनका टारगट से बयाती हो 90 नंबर होता है क्योंकि जब तक आप इसको पास नहीं करेंगे आप सुपर्टेट के लिए अलिजबल नहीं होंगे तो मतलब सुपर्टेट में जाना ज़ार कम से कम इसको पास तो करना ही पड़ेगा उसके बाद दोस्तों ब पावन नंबर दोस्तों लाना उनके लिए ज्याधा दिक्कत की बात नहीं होगी क्योंकि अगर आप दोस्तों बेसिक भी पढ़ लेंगे हर एक सब्जेट्स का तो दोस्तों आप लोग अच्छा स्कोल कर सकते हैं दिखिए कि हम आपको एक और बताएंगे जो बच्छे बु उसके बाद दोस्तों आपको कोचिंग भी जाना है उसके बाद दोस्तों आपको YouTube से पढ़ना है उसके बाद आपको PDF से भी पढ़ना है ऑल्लाइन भी पढ़ना है तो मतलब काफी चीज़े हैं जो बच्छे 140-120 ते कोचेंगे होगा क्या दोस्तों जब आप अलग अलग हे पर भीivowegen जब आपको कॉई से फॹज्ड़ मर भीज़े हैं अलग पजार हैं झापको होगाना हो जब मesली हैं जो क्वे